हाय फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आज Jammu and Kashmir honourable high court में एक इंपॉर्टेंट हियरिंग है Jkssb केस में। इस हियरिंग के लिए सभी एस्पिरेंट्स कई दिनों से वेट कर रहे थे कब ये दिन आएगा और इस केस की सुनवाई हो। तो आखिरकार ये दिन भी आया है। तो आज केस की हियरिंग है। तो यहाँ पे आप स्टेटस चेक कर सकते हो। डेट ऑफ हियरिंग 17 अगस्त 2023। अगर हम बात करेंगे इस केस की, आज का जो कोरम इसमें रहेगा that justice Moksha Khajuria Kazmi, इसी जज के पास इस केस की सुनवाई होगी। दोस्तों आज इम्पोर्टेंट हियरिंग है। आज आपको सब कुछ पता लगेगा Jkssb की आगे क्या एग्जामिनेशन प्रोसेस रहेगी इस सुनवाई के बाद। तो आज एक्सपेक्टेड है कोर्ट की तरफ से एक अच्छा सा ऑर्डर पास हो जाएगा। अगर हम बात करेंगे पिछले हियरिंग के बारे में तो यहाँ पे ये ऑर्डर आप देख सकते हो, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है अब इस केस में फर्दर कोई भी एडजर्नमेंट नहीं होगा। तो इसका मतलब यही है इस केस की अब फाइनल हियरिंग होगी। तो ये ज़रूरी नहीं है आज ही इस केस की फाइनल हियरिंग होगी, इसमें एक दो दिन लग जाएंगे केस सुनने में, या आज भी ये केस डिस्पोज ऑफ हो सकता है। तो देख लेंगे कोर्ट की तरफ से फर्दर क्या डायरेक्शंस पास होंगे इस केस के रिगार्डिंग, वो हमें कुछ घंटों के बाद पता लगेगा। लेकिन यहाँ पे अगर हम ये ऑर्डर देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है however it is made clear that no further adjournment shall be granted on the asking of parties and matter will be considered on merit. इसके अलावा अगर हम आज देखेंगे इस केस का सीरियल क्या है वो भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, पहले यहाँ पे हम देखेंगे किस बेंच में ये लगा हुआ है ये केस। रूम नंबर सिक्स में इस केस की सुनवाई होगी। तो कोरम की बात करेंगे, जस्टिस काजमी के पास इस केस की सुनवाई होगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है फाइनल हियरिंग, तो फाइनल हियरिंग मोड में ये केस चल रहा है। तो अगर हम बात करेंगे सीरियल नंबर की, तो सीरियल नंबर यहाँ पे 45 है। सीरियल नंबर 45 पे ये केस लगा हुआ है। यहाँ पे आप खुद भी देख सकते हो, Winkle Sharma and others V S U T of Jammu and Kashmir and its chairman. तो दोस्तों आज 100% चांसेस है ये केस पिक होगा। आज इस केस में डेफिनेटली डिस्कशन होगा, इस केस में क्या आर्ग्यूमेंट्स रहेंगे, कौन से आर्ग्यूमेंट्स होंगे, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। तो फ़िलहाल आप दुआ कर लीजिए ये केस जल्द से जल्द डिस्पोज ऑफ हो जाए और जो पेंडिंग एग्ज़ाम्स है Jkssb के, उन सभी नोटिफिकेशनों का एग्ज़ाम भी जल्द से जल्द हो, ताकि कैंडिडेटों का टाइम ज़ाया ना हो। तो दोस्तों देख लेंगे आज क्या होगा, वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में अपडेट देंगे।